गुड मॉर्निंग बच्चों, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आइए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। और लास्ट क्लास में बच्चों हमने सेक्शन वन वन टू ए देख लिया था। इसके क्वेश्चन हमें अभी देखने हैं कि वन वन टू ए के अगेंस्ट में आपको एटी सेवन ए का रिबेट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस पर कुछ क्वेश्चंस देखेंगे आज। पहले एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं वन वन टू को, फिर आगे बढ़ेंगे हम। देखो बच्चों, under section one one two A transfer किया आपने equity share, equity oriented mutual fund या फिर बिजनेस ट्रस्ट के यूनिट, और एस टी डी पे किया आपने इक्विटी शेयर पर दोनों टाइम पर, परचेज के समय भी और सेल के समय भी। और इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड या बिजनेस ट्रस्ट के यूनिट्स हैं उन पर आप कब कब करेंगे आप? ये सिर्फ सेल के टाइम पर आपको एस टी डी पे करना है। कंप्यूटेशन ऑफ capitalgain कैसे निकलेगा? फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जो आपका नॉर्मल होता है, ट्रांसफर एक्सपेंस आपका आ गया, नेट कंसिडरेशन आ गया। Cost of acquisition no indexation, indexation नहीं मिलेगा आपको। सेल प्राइस और F M V whichever is lower देखना है पहले आपको, फिर उसके बाद में एक्चुअल कंसिडरेशन से हायर देखना है। जो अमाउंट आएगा वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगा। और लॉन्ग टर्म capitalgain आपका one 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 two A, इसमें से आप एक लाख एग्जम्पशन दे दोगे तो ये टैक्सेबल कितना होगा? वन वन टू एक टैक्सेबल होगा। रेट क्या है टैक्स का? Ten percent. Rate में नहीं लिखा ऊपर, क्या नहीं लिखा? यहाँ लिख दो बेटा, पॉइंट नंबर फाइव में लिख दो, tax rate under section one one two A कितना होगा आपका? Ten percent. Excess of excess of one lakh. देखो बेहवा मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी क्लास आपके टाइम पर हो। आपका कब है एग्जाम शेड्यूल? जून में ही है क्या एग्जाम शेड्यूल? वैसे जब पैंडेमिक चल रहा है उसके हिसाब से थोड़ा शेड्यूल आगे बढ़ेगा जितना मेरा सोच है, फिर भी आपका कोर्स पूरा हो जाएगा जुलाई के अंदर। बहुत टाइम अपने पास, वो भी जुलाई भी आपका एंड ऑफ जुलाई है, तो मैं आपका पूरा कोर्स करवा दूंगा बेटा, टेंशन मत लो आप, ठीक है। बढ़ते हैं। तो excess of ten percent ten lakh पे टैक्स लगेगा ये। अब मुझे कुछ क्वेश्चंस करवाने हैं बच्चों आपको, ताकि ये पूरा का पूरा समझ में आए आपको ये पूरी कहानी। तो इसके लिए आप कुछ क्वेश्चंस लिखना स्टार्ट करो मेरे साथ साथ, लिखना ही पड़ेगा क्योंकि बिना क्वेश्चन के तो ये समझ में नहीं आएगा है क्या ये। सबसे पहला example number one, example number one, ये एग्जाम्पल कुछ इस तरह से है बच्चों, मैं इसको एक लाइन फॉर्मेट में बनाऊंगा। ये डेट है एक छः दो हज़ार दस की। इस दिन मैंने रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के वन थाउजेंड शेयर्स परचेज किए at the rate two hundred each. ठीक है बच्चों, ये दूसरी डेट है कोई एक जनवरी दो हज़ार चौदह। इस दिन बोनस इशू हुआ वन वन का बोनस, और फिर मैंने इन शेयर्स को सोल्ड कर दिया एट the rate all, सबको सोल्ड किया मैंने at the rate fifteen hundred each. ठीक है बच्चों, सोल्ड कब किया मैंने? एक नवंबर दो हज़ार बीस को, और मैंने एस टी डी पे कर दिया, एस टी डी पे कर दिया। और बीच में अब एक डेट दे रखी है आपको, एक या इकतीस जनवरी दो हज़ार अठारह। इस डेट को आर I L का एफ एम भी दे रखा है, इस डेट को आर I L का एफ एम भी दे रखा है फोर फिफ्टी ईच। कैलकुलेट करना आपको capitalgain, capitalgain आपको बताना है। देखो बच्चों, इससे पहले भी मैंने कुछ क्वेश्चन लिखवाए थे आपको इसी तरह के फॉर्मेट के, आपको याद हो रहे होंगे। वहां मैंने साफ साफ लिखवा दिया था कि एस टी टी not paid. यहां पर क्या है बच्चों, साफ साफ एस टी टी पेड। अगर मैं इस क्वेश्चन को निकालूं, पर मुझे ढूंढना पड़ेगा, पर मुझे मिल जाएगा, मुझे पूरा यकीन है। तो मैं एक बार दिखाता हूं आपको हर एक चीज़ का। मैंने कहाँ गया भाई, कहाँ गया, ये रहा, अब आएगा। ये देखो बच्चों, ये एग्जाम्पल है कोई बीच में जब मैंने कब करवाया था क्लास का टाइम तो मुझे पता नहीं है, पर देखो यहाँ पर मैं क्या अंडरलाइन कर रहा हूँ, मैं ग्रीन से अंडरलाइन कर रहा हूँ बेटा, मैं गहरे ग्रीन से, ग्रीन से नहीं, मैं इस वाले ग्रीन से। ये देखिए बच्चों क्वेश्चन में क्या लिखा था मैंने, विदाउट एस टी टी। इससे पहले भी एक क्वेश्चन करवाया था, उस पर क्या लिखा था मैंने, एस टी टी not paid. और अब जो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं इस पर मैं क्या लिख रहा हूं, एस टी टी पेड। सर क्या फर्क पड़ेगा? बहुत फर्क पड़ेगा बेटा, क्योंकि सेक्शन वन वन टू ए या ट्रिपल वन ए अगर आपको देखना है तो एस टी डी पे होना चाहिए, तभी तो आएगा, अदरवाइज कैसे आएगा? अरे बताओ ना, क्या ये बात आपको छोटी सी बात समझ में आई क्या? तो बच्चों S T D paid, S T D paid होगा तो पूरी कहानी ही चेंज हो जाएगी। मैं आपको दोनों तरीके से क्वेश्चन करके दिखाऊंगा। ये पहले सॉल्यूशन करते हैं sir. Computation of capital gain, बताओ बच्चों कितना आएगा? फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बताओ कितने में बेचा मैंने? मेरे पास है टोटल दो हज़ार शेयर्स और मैंने इनको बेचा है पंद्रह सौ रुपये के हिसाब से। तो बच्चों ये हो गया दो हज़ार मल्टीप्लाई फिफ्टीन हंड्रेड, तीस लाख। लेस करो ट्रांसफर एक्सपेंस जो है नहीं क्वेश्चन में, ये आ गया नेट कंसिडरेशन। इसमें से लेस करेंगे हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। कल मैंने आपको फॉर्मेट बनवाया भी था और आज इस फॉर्मेट को मैं समझाता भी हूँ। देखो ये रहा फॉर्मेट। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगी आपकी, कि सबसे पहले तो आप सेल प्राइस और F M V whichever is lower देखोगे। तो स्टेप नंबर वन में क्या होगा बच्चों, step one, स्टेप वन में सेल प्राइस कितना है, कितने में बेचा आपने, पंद्रह सौ, और एफ एम वी, कौन सी एफ एम वी बेटा, एज ऑन थर्टी फर्स्ट, ये वाली एफ एम वी बताओ कितनी है, फोर फिफ्टी। इन दोनों में लोअर कौन सा बच्चों, लोअर। पहले स्टेप में क्या देखते हैं हम, लोअर। फिर स्टेप नंबर टू आएगा। स्टेप नंबर टू क्या बोलेगा, एक्चुअल कॉस्ट। बताओ बच्चों एक्चुअल कॉस्ट कितनी है, यहां पर दो सौ, यहां पर जीरो। एक्चुअल कॉस्ट तो आपकी दो सौ है। तो बताओ इन दोनों में हायर कौन सा, किसमें, इसमें और इसमें हायर कौन सा बच्चों, हायर आपका आ गया हायर फोर फिफ्टी मल्टीप्लाई कितने शेयर्स आपके पास, दो हज़ार, तो फोर फिफ्टी मल्टीप्लाई दो हज़ार, तो ये आ गया आपका नाइन लाख। तो बताओ बच्चों capitalgain कितना आएगा, long term capital gain twenty one lakh. अब इसमें आपको एग्जम्पशन मिलेगा, लेस करोगे आप exemption under section one one two एक एग्जम्पशन। बताओ बच्चों कितना आता होता है आपका एग्जम्पशन, ये होता है सर एक लाख रुपए का। तो टैक्सेबल कितना आएगा, कितना आएगा बच्चों टैक्सेबल, ट्वेंटी लाख। किस किस को ये समझ में नहीं आया और किस किस को समझ में आ गया, जल्दी बताओ बेटा। कुछ पूछना है तो पूछिए, नहीं पूछना तो मैं आगे बढ़ता हूं और लिखता हूं if S T D not paid, if S T T not paid. अगर इसी क्वेश्चन में एस टी डी पेड नहीं होता तो क्या करते सर आप, तो क्या करते? चलो बेटा वो भी दिखा देता हूं। ये तो एस टी डी पेड वाला था ना बेटा, एक मिनट, ये थोड़ा सा स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, ये आप यहाँ लिखो बच्चों।
Computation of capital gain if S T D not paid. अगर एस टी डी नहीं पे होता तो क्या होता? ओके, तो क्या होता, क्या होता? आसान होता क्वेश्चन, क्वेश्चन और आसान हो जाता। कैसे? पहले क्या लिखोगे आप, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, इसमें तो कोई फर्क ही नहीं बेटा। दो हज़ार मल्टीप्लाई पंद्रह सौ, ये हो जाएगा तीस लाख। लेस कर देंगे इसमें ट्रांसफर एक्सपेंस जो है नहीं, टोटल हो गया आपका ये थर्टी लाख। इसे बोलेंगे नेट कंसिडरेशन। लेस करेंगे इसमें कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, लेस क्या करेंगे इसमें कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। बताओ बच्चों कॉस्ट कितनी आएगी? सबसे पहले बात करते हैं हम, इधर देखो ध्यान से, सामने देखो बच्चों एक बार। पहला पॉइंट ओरिजिनल शेयर, बताओ बेटा कितने में परचेज किया ओरिजिनल शेयर आपने? क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो ये मैंने परचेज किया दो सौ रुपये में, टू हंड्रेड रुपीज, ठीक है। तो ये टू हंड्रेड में परचेज किया सर, मल्टीप्लाई बेचा कब आपने three zero one divided by कब परचेज किया इसको मैंने टेन। एक काम करो इस डेट को चेंज, अरे एक काम करो बच्चों सभी बच्चे इस डेट को चेंज कर लो, इसको ना आप ट्वेल्व कर लो बेटा ताकि कैलकुलेशन ईजी हो जाए। ट्वेल्व कर लो इसको, इसको ट्वेल्व कर लेना भाई सारे। इधर देखो एक बार, मैंने इसको ट्वेल्व कर दिया टेन से, ठीक है, ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए बच्चों, बस यही है मेरा मोटिव। कितने शेयर थे? हजार शेयर। तो ये हो गया बेटा आपका वन थाउजेंड शेयर्स हैं दो सौ रुपये के, three zero one divided by two double zero, तो ये होगा तीन लाख एक हज़ार। सिर्फ इतना सा मोटिव था ताकि कैलकुलेशन इजी हो जाए, पॉइंट्स में ना आ जाए। पॉइंट में जाता ना तो अजीब सा लगता है, सो फर्क नहीं पड़ता वैसे क्योंकि कैलकुलेटर करेगा, हमें थोड़ी करना है, फिर भी थोड़ा। दूसरा बोनस शेयर, अब बताओ बच्चों बोनस शेयर एक चार दो हज़ार एक के बाद का बोनस शेयर है, तो जब एक चार दो हज़ार एक के बाद का जो बोनस शेयर होता है उसकी कॉस्ट हमेशा क्या होती है? नील, है ना। ये किए थे क्वेश्चन हमने खूब सारे। लॉन्ग टर्म capitalgain बताओ कितना आएगा? माइनस तीस lakh, twenty six lakh ninety nine thousand. और ये under section one one two आएगा बेटा, वन वन टू ए नहीं आएगा। सर कैसे? देखो ना बच्चों, मैंने साफ साफ लिखवा रखा आपको, ऊपर देखिए एक बार, एक बार चलो ऊपर देखो आप, ये देखो इतना बड़ा महाभयंकर डायग्राम जो बनाया था मैंने, महाभयंकर ये वाला, इसमें मैंने क्या बोला इस महाभयंकर में टैक्स रेट में कि अगर आपने एस टी टी पे नहीं किया है, S T T not paid है, S T T S T T not paid, तो कौन सा अप्लाई होगा? वन वन टू अप्लाई होगा। क्या आपको इन बातों को कनेक्ट कर पा रहे हो बच्चों आप? अच्छा अच्छा, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आएगा ना। मैंने क्या लिखा बच्चों, मैंने नहीं लिखा क्या इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन? ओहो, इंडेक्स कर दिया सर आपने, नहीं लिखा। लो बेटा ये लो, आई लगा देता हूँ। ओके, क्या आप लोगों ने ये नोट कर लिया बच्चों? क्या आप लोगों ने नोट कर लिया क्या? रिप्लाई नहीं करते आप, मुझे पता, भूल गया था मैं आपकी बात, तो रिप्लाई करते नहीं, मुझे सोचा वो दूसरा बैच है जो रिप्लाई करता है। ओके, आपकी बार गलती नहीं होगी। एक एग्जाम्पल और लिखो बच्चों, ये एग्जाम्पल कुछ इस तरह से बनाइए। यहाँ लिखिए आप डेट ऑफ परचेज। हम आपको बता रहा हूँ कि कौन कौन सा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में आपको दिक्कत आएगी बेटा, उसके लिए हम एक प्रैक्टिस कर लेते हैं। यहाँ लिखो actual consideration, sorry actual cost, फिर लिखो F M V, F M V fair market value as on thirty first January eighteen. ऊपर मैंने थर्टी फर्स्ट लिखा था ना, गलती तो नहीं कर दी मैंने, सही लिखा।
Next point, sale value एक चार दो हज़ार बीस को। अब आपको बताना है इसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या रहेगी, सी ओ ए, ये आपको बताना बच्चों, और इसका लॉन्ग टर्म capitalgain कितना आएगा, ये दो आपको बताने हैं। मैं कुछ यहाँ डेटा लिखूंगा, उस डेटा को बेस मानते हुए आपको ये बताना है। ठीक है सर, आप लिखो, हम सब बता देंगे। सबसे पहले डेट ऑफ परचेज तो बेटा ऐसे ही है, इस नाम से ही लिख दिया मैंने, काम का नहीं था। One two three four, four case बहुत रहेंगे, फोर केस में आपको आंसर आ जाएगा। चलो एक को लिख देते हैं five case. Date of purchase वैसे लिख दो एक जुलाई दो हज़ार सोलह, एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह, एक दो हज़ार दस, एक पाँच दो हज़ार बारह, एक छः दो हज़ार तेरह, ऐसे लिख दी बेटा डेट मैंने। एक्चुअल कॉस्ट कितना है सबके केस में, सौ रुपये पर शेयर एक्चुअल कॉस्ट है, सौ रुपये में परचेज किया बेटा हर केस में। एफ एम बी कितना कितना है, यहाँ टू हंड्रेड, यहाँ टू हंड्रेड, यहाँ फिफ्टी, यहाँ वन हंड्रेड, यहाँ टू हंड्रेड। सेल वैल्यू बेचा कितने में आपने, टू फिफ्टी में बेचा, वन फिफ्टी में, वन फिफ्टी में, फिफ्टी में, टू हंड्रेड में। आओ बच्चों, और मैं ये मान रहा हूँ ये सो क्वेश्चन है हमारा, ये under section one one two A के लिए है, मतलब एस टी टी पेड है, इन शेयर्स पर एस टी टी पेड है। तो हो जाओ स्टार्ट। सबसे पहले बताओ फॉर्मूला क्या बोलता है। फॉर्मूला इधर देखो बेटा, करने से पहले याद करते हैं सारी बातें, पूरी रिकनेक्ट करते हैं कि सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगा। स्टेप नंबर वन लगाना है। क्या बोलता है स्टेप नंबर वन, कि आपकी जो भी सेल वैल्यू है उसे कंपेयर करो एफ एम वी से, इन दोनों में जो लोअर है उसको ले लो आप। फिर आपका जो एक्चुअल कॉस्ट है उसे कंपेयर करो, इन दोनों में जो हायर है वो क्या बन जाएगा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। क्या आपको ये बात याद आ गई बच्चों?
फिर मैं याद कराता हूँ और इस बार थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिख के याद करवाता हूँ। ये लो, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकलेगी, स्टेप नंबर वन लगेगा। स्टेप नंबर वन क्या है, आपके जो एफ एम वी है और सेल वैल्यू है, इन दोनों में जो लोअर होगा उसे यहाँ लिखना है। स्टेप नंबर टू में जो एक्चुअल कॉस्ट है, इन दोनों में से जो हायर होगा वो बनेगा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। बताओ बच्चों कि आपको ये बेहतरीन सी आवाज़ के अंदर बेहतरीन सा सेक्शन समझ में आया? चलो पहले का बताते हैं। पहले में क्या करना है, हाँ मुझे पता है, मुझे पता है मुझे क्या करना है। मुझे इन दोनों को कंपेयर करना है, इसको कंपेयर करना है इसके साथ। बताओ बच्चों इन दोनों में से लोअर कौन सा है, ये वाला। फिर इसको कंपेयर करना है इसके साथ, तो इन दोनों में हायर कौन सा बच्चों, ये वाला। तो कॉस्ट आ गया दो सौ। कोई ऐसा है जिसको ये बात समझ में नहीं आई, प्लीज़ मैसेज कर दीजिए बेटा, आपके भले के लिए बोल रहा हूँ, आपके भले के लिए बोल रहा हूँ। नहीं समझ में आया तो पूछ सकते हो आप। एग्जाम में तो बेटा, एग्जाम में तो आपको देना है ना, मुझे थोड़ी देना है एग्जाम। मैं तो बन चुका हूँ जो बनना था मुझे। अब आप लोगों को नाम रोशन, अपने घर वालों के राम नाम रोशन करने हैं। अगला देखो, अगला है बेटा ये एक पचास, ये दो सौ। बताओ बेटा दोनों में से लोअर कौन सा, लोअर ये आ गया। अब इसको कंपेयर करूँगा किसके साथ में, हंड्रेड के साथ। तो ये और ये, इन दोनों में हायर कौन सा, ये हायर हो गया तो वन फिफ्टी आ गया। थर्ड केस में प्लीज़ अपना माइक माइक ऑफ कर लीजिए प्लीज़ अपना।
एक बारी वाप
क्या हो गया,
एक बारी वापस समझाना ना।
ये तो समझाता रहा हूँ बेटा, पांच क्वेश्चन है, तीसरा देख ले अब, तीसरा वापस देख लो। ये जो आपका सेल वैल्यू होता है इसको कंपेयर करते हो आप एफ एम बी के साथ, इन दोनों में जो लोअर होता है कौन सा बेटा, ये रहा। फिर इसको कंपेयर करते हो आप अपनी एक्चुअल कॉस्ट के साथ, इन दोनों में जो हायर होता है वो कौन सा, ये रहा। तो ये क्या बन जाता है आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। फिर देखो अगले बार, अगला सेक्शन फिर देख लो बेटा, एक बार नहीं बेटा मैं आपको पांच बार समझाऊंगा ये बात, आप एक बार की बात कर रहे हो, पांच बार, पांच, चौथी बार देखो, ये और ये, इन दोनों में लोअर देखना है बच्चों, ये है लोअर, और अब ये लोअर वाला और ये हंड्रेड, इन दोनों में हायर देखना है, हंड्रेड कौन सा, हायर हंड्रेड, तो हंड्रेड क्या बन गया आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। चलो एक बार और समझो जैन साहब, एक बार और देखिए आप, ये और ये, इन दोनों में लोअर कौन सा है बच्चों, कोई बात नहीं कोई भी ले लो क्योंकि दोनों सेम ही है। और इसमें और इसमें हायर कौन सा है बच्चों, इसमें कोई भी ले लो बेटा, हायर कौन सा दो सौ, तो ये आ गया दो सौ।
तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा सबको ये बात। अब तो पांच बार मैंने समझा दिया, तीन बार पहले बता दिया आपको ये बात, एक क्वेश्चन भी करवा दिया उसमें भी यही बताया था, कल भी मैंने यही बताया था। तो इतनी बार रिपीट करने के बाद मैंने ये क्वेश्चन बनाया क्योंकि बच्चा पता है कि यहाँ पर गलती बच्चे बहुत करते हैं। तो यही तो नहीं करना सर, यही तो नहीं करना। अब लॉन्ग टर्म capitalgain आपको बताना है बच्चों, लॉन्ग टर्म capitalgain कैसे निकलेगा। अरे भाई साहब बहुत आसान है, ये आपकी सेल वैल्यू है, ये आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, माइनस करो तो पचास रुपये क्या आएगा लॉन्ग टर्म capitalgain. अरे इन दोनों का जो ब्लॉक बनेगा वही तो है ना, ये सेल है, ये सेल लॉन्ग टर्म जीरो आ गया। इस केस में कितना आएगा, अरे माइनस क्या आ रहे हैं सर पचास यहाँ, तो इस केस में माइनस आ रहा है, इस केस में जीरो आ रहा है। जल्दी मैसेज करो बच्चों, क्या आपको ये पूरा क्वेश्चन समझ में आया? अभी ये सेक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इसमें और भी माथा पच्ची है बच्चों, अभी सेक्शन में और भी माथा पच्ची है। चलिए एक क्वेश्चन और लिखेंगे अभी आप, ये हो गया आपके, एक क्वेश्चन और लिखो बेटा। एक मिस्टर ए हैं जिन जो रेजिडेंट हैं और इनकी जो एज है बच्चों वो है थर्टी टू ईयर, ठीक है। इनकी इनकम कुछ इस प्रकार है। फर्स्ट इनकम है इनकी long term capital gain under section one one two two lakh. दूसरी है long term capital gain under section one one two A, ये है आपकी फोर लाख। और जो अदर इनकम है बच्चों, अदर इनकम वो दे रखी है आपको two lakh. Calculate capital gain sorry tax payable. अब आपको पुराने स्लैब्स तो याद है ना, सारे स्लैब्स याद है ना बच्चों पुराने वाले?
चलो तो सबसे पहले बनाओ टोटल इनकम कितना आएगा इसका, टोटल इनकम, टोटल इनकम कितना आएगा, ये है सर टोटल इनकम का आठ लाख रुपए। इस आठ लाख में बच्चों आपके पास कितने कितने तीन टाइप की इनकम है। एक तो है under section one one two जो मैंने परसों करवाया था, एक है वन वन टू ए जो मैंने आज करवा रहा हूं मैं, और एक है बेटा normal income. One one two कितना, वन वन टू है साहब दो लाख रुपए का। Triple one A sorry one one two A कितना बच्चों, ये है चार लाख रुपए का, और ये कितना आएगा, दो लाख आएगा। ठीक है, अब हम इसमें से पहले तो लेस कर दें कितना, एक लाख रुपया जो इसका इनकम का है, क्योंकि उस पर टैक्स लगता नहीं ना बच्चों। अरे पता ना आपको, ये तो इसकी एग्जाम्पशन है ना, एक लाख वन वन टू ए की, तो ये तो माइनस करनी पड़ेगी आपको। ठीक है सर, कर दी, बाकी पे दस परसेंट टैक्स लगेगा। पर अब उससे पहले मैंने जब यहाँ पर दो लाख पचास हज़ार माइनस किया बच्चों, तो मुझे बताइए कितना कम रह गया सर, फिफ्टी थाउजेंड कम रह गया। तो इस फिफ्टी को कहाँ एडजस्ट कर लूँ, वन वन टू ए के अगेंस्ट में कर लो सर। इसमें क्या अगेंस्ट में क्यों करूँ, क्योंकि वहाँ पर टैक्स रेट बीस परसेंट है और यहाँ पर टैक्स रेट कितना है आपका one lakh fifty thousand multiply twenty percent multiply ten percent, ये हो जाएगा बेटा आपका थर्टी थाउजेंड, ये भी थर्टी थाउजेंड, अरे वाह दोनों थर्टी थाउजेंड। ऐड क्या होगा इसमें, सेस कितना होगा बच्चों, two four double zero sixty two four double zero, तो ये आ गया आपका टैक्स पेबल। तो ये क्या आ गया आपका टैक्स पेबल। ठीक है बच्चों, तो ये एक काम और करेंगे, एक नोट और लिखेंगे ऊपर, जो नोट लिख रहे थे ना वहां पर, वहां पर नोट लिखिए इसमें एक और, Maximum surcharge rate, maximum surcharge rate कितना होगा आपका? Fifteen percent. वैसे सरचार्ज रेट बता दूं आपको, मैं फिर से यहाँ पे नोट करवा दूं कि बहुत सारे बच्चों को तो सरचार्ज रेट ही नहीं याद। मुझे पूरा यकीन है जो हमने बेसिक में पढ़े थे वो सरचार्ज रेट आप भूल चुके हैं। तो for individual, H F, A O P, B O I और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, इन सब के लिए जो सरचार्ज के रेट बताए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा वो क्या हैं? सर ये सरचार्ज क्या होता है बेटा? जो अधिक पैसे कमाता है गवर्नमेंट उससे और टैक्स लेती है, उसको नाम देती है सरचार्ज। अगर आपने इन चारों ने अप टू फिफ्टी लाख तक की इनकम है तो बेटा नो सरचार्ज, नो सरचार्ज। पचास लाख से ज्यादा इनकम है परंतु एक करोड़ तक के, पचास लाख से एक करोड़ तक, अप टू वन करोड़, तो सरचार्ज आएगा टेन परसेंट। एक करोड़ से ऊपर इनकम अप टू दो करोड़, तो बच्चों सरचार्ज आएगा फिफ्टीन परसेंट। इनकम दो करोड़ से ज़्यादा है, अप टू फाइव करोड़ तक है, तो सरचार्ज आएगा बच्चों ट्वेंटी फाइव परसेंट। इनकम आपकी पाँच करोड़ से ऊपर है तो इस केस में सरचार्ज हो जाएगा आपका थर्टी सेवन परसेंट। पाँच करोड़ से जितना भी ऊपर है सब पे कितना लगेगा? Thirty seven percent. ये आपके सरचार्ज के रेट है। तो section one one two A अगर इनकम है तो उसमें मैक्सिमम जो सरचार्ज लगेगा वो लगेगा फिफ्टीन परसेंट तक, इससे ऊपर सरचार्ज नहीं लग सकता। सर ये कैसे गवर्न होता है, इसके पीछे क्या क्या और कहानियां हैं, तो उन कहानियों को अगर हम सीखें तो ये पहले बताओ, ये लिख लिया क्या आप लोगों ने? अच्छा आप रिप्लाई तो करोगे नहीं, फिर भी मैं एक मिनट तक वेट कर लेता हूँ आपका, एक सेकंड वेट कर लेता हूँ। बेटा आप लोग रिप्लाई क्यों नहीं करते? रिप्लाई करो यार, साथ में इन्वॉल्व होया करो आप क्लास के अंदर। लगना चाहिए कि हाँ क्लास पढ़ रहे हो आप भी, हमें भी लगना चाहिए बच्चा एक्टिव है। इसमें नुकसान आपका ही है। अगर आप रिप्लाई करेंगे प्रॉपर तरीके से टीचर को तो टीचर को भी पढ़ाने में मज़ा आएगा, अदरवाइज तो टीचर भी डल हो जाएगा, यार कोई बोल तो है नहीं रहा, ठीक है समझ में आ रहा है नहीं आ रहा उसे पता ही नहीं, तो अपने हिसाब से पढ़ा पढ़ा के निकल लेगा। थोड़ा एक्टिव रहिए बच्चों, एक्टिव रहिए। तो ये सरचार्ज के रेट आप नोट कर लिए होंगे आप लोगों ने।
ये वैसे चैप्टर फर्स्ट की बातें हैं, वैसे वहाँ मैंने वहाँ भी लिखवा रखे हैं आपको। ये चैप्टर फर्स्ट को तो मैंने बुक के मॉड्यूल से ही पढ़ाया था, तो ये सरचार्ज के रेट वहाँ भी लिखवाए थे वैसे तो मैंने ये, ठीक है। तो समय की नज़ाकत को देखते हुए, क्योंकि समय कम है, दस मिनट में मैं ये क्वेश्चन नहीं करा पाऊँगा, तो अगर कोई डाउट तो नहीं है किसी बच्चों को, डन। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं क्लास को, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए घर पे रहो, सेफ रहो बच्चों, बाय बच्चों।